Friends, welcome to Ash Academy. तो WBJEE का रिजल्ट कुछ दिन पहले आया और जैसा कि हमें पता था कि इसका choice feeling स्टार्ट होगा, तो हाँ आज से इसका choice feeling स्टार्ट हो गया है। तो इस वीडियो में आज मैं बताने वाला हूँ आपको कि क्या-क्या प्रोसीजर है और क्या-क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। दोस्तों मैं बता दूं सबसे पहले तो डेट्स के बारे में, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या-क्या है इसके जो choice feeling हो रहा है WBJEE का, उसके लिए। तो सबसे पहले तो choice feeling 12 अगस्त से स्टार्ट होगा, मतलब आज से। लास्ट डेट जो choice feeling का है वो 25 अगस्त तक है और लास्ट डेट जो आप लॉक कर सकते हैं अपने चॉइसेस को कि फाइनल आपका जो चॉइस है उसको आप 25 से 28 तक लॉक कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास ऑप्शन नहीं रहेगा कि आप एडिट कर सकते हैं उस ऑप्शन को, ठीक है। तो आपका जो choice feeling होगा वो मैक्सिमम 28 अगस्त तक आप कर सकते हैं। 28 अगस्त तक आपको लॉक करना होगा आपका choice feeling, चॉइसेस, कॉलेजेस और ब्रांचेस का। तो अब मैं बताता हूँ आपको कि क्या-क्या आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं choice feeling करने के लिए। तो सबसे पहले तो आपको जाके WBJEE के साइट पे आपको लॉगिन करना होगा अपने लॉगिन आईडी के साथ और पासवर्ड के साथ। उसके बाद लॉगिन करने के बाद आपको वहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा choice feeling का। उसके बाद आपको जब वहाँ पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आपको सारे कॉलेजेस मिल जाएंगे। उसके बाद आपको उन सारे में से आपको जो पसंद है कॉलेज उनको चुनना है और साथ में आपको वो बीटेक का ब्रांच भी चुनना है जो आपको पसंद है। और साथ में आपको प्रायोरिटी लिस्ट देना है, जैसे कि मुझे ये कॉलेज चाहिए और इसका ये ब्रांच और ये प्रायोरिटी मेरा फर्स्ट है, या फिर दूसरा कॉलेज मैंने किया तो उस कॉलेज का कोई और ब्रांच जो है वो सेकंड प्रायोरिटी या थर्ड प्रायोरिटी, ऐसे करके आप कर सकते हैं। मैक्सिमम आप 20 चॉइस फिल कर सकते हैं, उसके अलावा नहीं, ठीक है। तो ये है स्टेप जो फॉलो करना है आपको। जैसे देखिए मैं कुछ कुछ आपको एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। तो जैसे देखिए यहाँ पे college heritage institute of technology है, ठीक है, कोलकाता का, उसका मैंने मैकेनिकल ब्रांच लिया और उसका प्रायोरिटी सेकंड मैंने दिया। अब जैसे देखिए heritage institute of technology Kolkata का कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग मैंने ब्रांच लिया, उसका फर्स्ट प्रायोरिटी मैंने दे दिया। तो इस तरह से आप कर सकते हैं और मैक्सिमम 20 चॉइस फिलअप कर सकते हैं। तो यही था सारा स्टेप और प्रोसीजर कैसे आपको करना है। फिर से एक बार मैं डेट रिपीट करता हूँ। तो इंपॉर्टेंट डेट ये है कि आज से choice feeling स्टार्ट हो रहा है 12 अगस्त से, और लास्ट डेट जो है चॉइस feeling का वो 25 अगस्त है, और लास्ट डेट जो लॉक करने का है आपका चॉइस, जिसके बाद आप एडिट नहीं कर पाएंगे, वो 25 से 28 तक है, ठीक है। उसके बाद आप लॉक नहीं कर पाएंगे और उसके बाद आप एडिट नहीं कर पाएंगे। तो यही था चॉइसेस फिल करने का सारा प्रोसीजर, स्टेप और कैसे आप क्या-क्या डेट है वो सब। तो I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको और भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कीजिएगा, हम लोग उसका रिप्लाई जरूर करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा।